प्रेपोजिशन का एक नया सेट पढ़ने जा रहे हैं। पिछले वीडियो में हम लोग बनाए थे, हम लोग इसका सेट बना के पढ़ रहे हैं। क्यों सेट बना रहे हैं दोस्त? क्योंकि ये हमारे समझने के लिए बहुत आसान हो जाता है। जब हम लोग कंपेयर करके पढ़ते हैं दो चीज़ों का, हम लोग जब कंपैरिजन करते हैं तो वो ज़्यादा देर तक हमारे माथों में रहता है। कैसे? अगर इसका यूज़ हम यहाँ पर कर रहे हैं तो इसका यूज़ यहाँ पर करते हैं, तो इससे क्या होता है कि दोनों के बारे में ध्यान में रखना ज़्यादा आसान हो जाता है। और एक ही तरह का हम बार बार Prepositions का सेट बना रहे हैं दोस्त, जिसमें एक ही तरह का मीनिंग निकलता हो, बट यूसेज उसका अलग अलग होता है। ठीक है, हम लोग कुछ यहाँ पर लिख के रखे हैं दोस्त, जो हम लोग जानते हैं समय थोड़ा बचाना जरूरी है दोस्त, नहीं तो वीडियो लंबा हो जाता है। <clears throat> चलिए आज शुरू करते हैं टिल और अनटिल से। टिल और अनटिल का मतलब क्या होता है? टिल और अनटिल दोनों का यूज हम लोग टाइम को डिनोट करने के लिए करते हैं दोस्त। यहाँ पर अग टू भी हम लोग यूज करते हैं टाइम को डिनोट करने के लिए, यानी टाइम को डिनोट करने के लिए टू, टिल और अनटिल तीनों का हम लोग प्रयोग करते हैं। अब हम लोग सोचेंगे कि सर कैसे यूज करते हैं, तब एक चीज़ समझते हैं। आपको पहले भी एक चीज़ बताए थे दोस्त कि प्रीपोजिशन का जो इस्तेमाल है, एक ही प्रीपोजिशन से हम लोग अलग-अलग अर्थ निकालते हैं। टाइम के लिए निकाल सकते हैं, डायरेक्शन के लिए निकाल सकते हैं, पोजीशन के लिए निकाल सकते हैं। बट हम लोग थोड़ा सा भी सीख रहे हैं कि कैसे कैसे उसका यूज़ कहाँ कहाँ पे करेंगे। अभी हम लोग देख रहे हैं कि टिल और अनटिल और टू का प्रयोग कैसे करते हैं दोस्त। टिल और अनटिल का प्रयोग टाइम को डिनोट करने के लिए करते हैं। कैसे करते हैं? तो टिल का जो प्रयोग है हमारा, वो पॉइंट ऑफ टाइम को डिनोट करने के लिए होता है। मतलब जैसे हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, बचपन से हम लोग पढ़ते आए हैं कि अगर परफेक्ट कंटिन्यूअस का कोई भी अगर सेंटेंस होता है तो हम लोग क्या करते हैं, वहाँ पर पॉइंट ऑफ टाइम के लिए सीन्स लगाते हैं और पीरियड टाइम के लिए फॉर लगाते हैं। बिल्कुल उसी तरह से हम लोग यहाँ पे करेंगे दोस्त। पॉइंट ऑफ टाइम के लिए टिल का प्रयोग करते हैं और पीरियड ऑफ टाइम जब अंतराल की बात करते हैं, जब खास समय हो जाएगा तो टिल, जब एक अंतराल हो जाएगा तो क्या लगाएंगे दोस्त, अनटिल का प्रयोग करेंगे। ठीक है, टू का प्रयोग हम लोग एक खास मोमेंट के लिए करते हैं दोस्त, एक खास समय के लिए कर देते हैं। चलिए एक एक करके अब सबका एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। How long is it to a till dinner, यहां ध्यान देंगे, अभी खाना खाने में, डिनर होने में कितना समय बाकी है भाई। हम लोग कहीं जाते हैं, हम लोग पूछते हैं अरे यार आ, कितना समय बाकी है। जैसे हम लोग अपने मेस में जाते थे खाना खाने के लिए तो पूछते थे वहाँ पर भैया से कि भैया खाना खाने में कितना देर बाकी है, खाना शुरू कीजिए ना। तो how long is it to dinner और टिल डिनर, ऐसे हम लोग उसका इस्तेमाल करते हैं। He works from eight to nine, मतलब वो आठ से नौ बजे तक काम करता है, आठ से नौ बजे तक काम करता है। भैया किसी का टाइमिंग होता है ना अपने काम करने का, जैसे आप लोग पढ़ते हैं, आप लोग प्राइवेट ट्यूशन भी लेते होंगे, तो सबका एक टाइम फिक्स होता है, eight to nine, nine to ten.
सिक्स टू सेवन, ये हम लोग का एक पीरियड होता है, टाइम होता है जिसमें हम लोग अपना पढ़ाई का काम कर सकते हैं, कोई काम कर सकते हैं, खेलने का काम कर सकते हैं। शाम को हम लोग खेलने जाते हैं, ठीक है। तो six to seven, five to six, five to six thirty, ऐसे हम लोग खेलते हैं। ऐसे लेट अस वर्क टिल, यहाँ देखिए टिल फोर पी एम मतलब चार बजे तक। Let us read, let us study, let us work, let us play, हम लोग कुछ भी कर सकते हैं। चलो हम लोग खेलते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं, बोलते हैं, सोते हैं, एक टाइम लगाते हैं कितने बजे से कितने बजे तक। तो ये हमारा टाइम को डिनोट कर रहा है दोस्त, पॉइंट को डिनोट कर रहा है till. She lived with her uncle until she married, मतलब वो अपने चाचा जी के साथ रही कब तक? उसके शादी होने तक। शादी नहीं हुई तब तक वो अपने चाचा जी के साथ रही, शादी होने के बाद सारी लड़कियों को अपना ससुराल जाना होता है, तो शी वेंट देयर, मतलब she lived with her uncle until she married, जब तक नहीं हुई तब तक वो अपने चाचा जी के साथ रही। ठीक है दोस्त। We did not get home till ten o'clock. What does it mean? It means कि मान लो कहीं हम लोग गए, अपने दोस्त के यहाँ गए, कहीं गए, किसी के बर्थडे पार्टी में गए और वहां पर हम लोग को उनका घर ढूंढने में दिक्कत हो गया, घर नहीं मिला। We did not get home till ten o'clock, दस बजे तक हम लोग को उनका घर नहीं मिला दोस्त। ऐसा तो क्या निकल रहा है? टिल एकदम पॉइंट ऑफ टाइम, यानी कि दस बजे तक नहीं मिला। हो सकता है उसके बाद मिल गया हो, हो सकता है बाद मेरे दोस्त को आ गया हो, कुछ भी हो सकता है, लेकिन यहां पर दस बजे तक घर हम लोग को नहीं मिला था। They are going to Delhi, they are going to Delhi मतलब क्या हो गया दोस्त? वो लोग दिल्ली जा रहे हैं। देखिए यहां से डायरेक्शन का भी बोध होता है। हम आपको पहले भी बताए हैं कि हमेशा हम एक एक एग्जाम्पल ऐसा दे लेंगे कि जिससे कि आपको समझ में आएगा कि नहीं भैया इसका इस्तेमाल टाइम के लिए भी हो रहा है तो दूसरे चीज़ के लिए भी हो सकता है। देखिए यहाँ पर डायरेक्शन आपको दिख रहा है ना, देखिए इसलिए हम यहाँ पर एक अलग एग्जाम्पल देके रखे हैं ताकि आपको डायरेक्शन भी पता चले कि नहीं भैया टू से तो डायरेक्शन भी तो टाइम का पता चलता है, अब डायरेक्शन का भी पता चलता है हमको इससे। ठीक है, इसका हम अलग अलग से भी फिर से पढ़ेंगे दोस्त, और हर हम लोग प्रेपोजिशन का इस्तेमाल बहुत डीप में पढ़ेंगे, बहुत लार्ज स्केल में पढ़ेंगे दोस्त। कहीं से भी गलती होने का कोई ऑप्शन नहीं चाहिए अपने को। अगर हम एग्जाम में बैठ रहे हैं दोस्त, पूरा का पूरा सही होना चाहिए, पाँच में पाँच सही होना चाहिए। ठीक है दोस्त, हंड्रेड परसेंट मार्क्स आना चाहिए प्रेपोजिशन में। अगला हम लोग देखते हैं दोस्त एट और इन। हम लोग जानते हैं एट का भी इस्तेमाल टाइम के लिए होता है, इन का इस्तेमाल भी टाइम के लिए होता है, लेकिन कहीं कहीं पर आप देखे होंगे कि एट का इस्तेमाल बड़े जगहों पर नहीं छोटे जगहों पर होता है, और इन का इस्तेमाल छोटे नहीं बड़े जगह के लिए होता है। मतलब क्या बोले दोस्त, हम तो उल्टा घुमा के बोले थे। एट का इस्तेमाल छोटे जगहों पर और इन का इस्तेमाल बड़े जगह पर करते हैं। ठीक है, टाइम के लिए भी होता है, प्लेस के लिए भी होता है, डायरेक्शन के लिए भी होता है, एक निश्चित समय के लिए भी होता है। यानी एट का इस्तेमाल और इन का इस्तेमाल बहुत सारे जगहों पर हम लोग करते हैं दोस्त। अब आप देखेंगे कैसे कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो हम लोग बोलते हैं I live at Rampur. Rampur एक छोटा सा गांव है, जगह होगा, मोहल्ला होगा, कोई कस्बा होगा, बस्ती होगी। अब मान लेते हैं कि ये जो रामपुर है ये यूपी का एक छोटा सा कस्बा है। तो यूपी एक राज्य है और रामपुर एक छोटा सा गांव है। तो हम कैसे बोलेंगे? I live at Rampur in UP. हम उत्तर प्रदेश के रामपुर गांव में रहते हैं, ऐसे हम लोग बोलेंगे। तो मतलब रामपुर एक छोटा जगह है तो उसके लिए हम एट लगाएंगे, और हमारा यूपी बहुत बड़ा है दोस्त, बहुत बड़ा राज्य है हमारा यूपी, तो वो हमारा क्या हो जाएगा, इन की तरफ में इस्तेमाल करेंगे। जैसे ही लिव्स इन दिल्ली, वो कहाँ रहता है? वो दिल्ली में रहता है। Great. They live at Boat Club Road in Pune, मतलब वे लोग पुणे के बोट क्लब रोड पे रहते हैं। पुणे का बहुत ही बढ़िया जगह है दोस्त, बोट क्लब रोड। वे कहाँ रहते हैं? बोट क्लब रोड पे रहते हैं पुणे में। छोटा जगह है बोट क्लब रोड, तो एट लग रहा है। पुणे बहुत बड़ा शहर है, तो इनका इस्तेमाल कर रहे हैं दोस्त। क्लियर हुआ? प्लीज कम इन। अब देखिए यहां पर डायरेक्शन का भी बोध हो गया दोस्त, यहां से डायरेक्शन का भी, प्लीज अंदर आ जाइए। जैसे हम लोग बाहर होते हैं, हम लोग अपने टीचर से, अपने सीनियर से परमिशन लेते हैं अंदर आने के लिए, तो क्या बोलते हैं? May I come in sir, may I come in, मतलब मैं बाहर हूं, क्या मैं अंदर आ जाऊं? तो हम लोग यहां पर क्या कर रहे हैं दोस्त? प्लीज कम इन, ये हमारा डायरेक्शन को भी शो कर रहा है। It was cold in the library. देखिए एक एग्जाम्पल है, बहुत बेहतरीन एग्जाम्पल है दोस्त। Just try to understand these two things. It was cold in the library and we were at the library. What is the difference between these two sentences? If you go through it, be careful, because we have used in, in a first sentence and at, at another sentence. What is the difference between these two? Just think, go through it carefully. It was cold in the library. मतलब लाइब्रेरी यानी पुस्तकालय में कैसा था भैया? ठंडक थी। क्यों? हो सकता है ऐसी चल रही होगी, हो सकता है वो निचले महले पे होगी, कुछ भी हो सकता है दोस्त। और we were at the library मतलब हम लोग लाइब्रेरी में थे, हम लोग लाइब्रेरी में थे। क्या कर रहे थे भैया? हम वहां पर पढ़ रहे थे, किताब इशू करवा रहे थे, किताब को जमा कर रहे थे, वहां पर बैठ के शांति से अपनी एग्जाम की तैयारी कर रहे थे। हम कोई भी काम कर सकते हैं। लाइब्रेरी है भैया, जहाँ पुस्तकालय है, जहाँ बुक्स होंगी, तो वहाँ पर क्या करेंगे? पढ़ने के अलावा और कोई काम हो सकता है? हम्म, कोई गलत बात नहीं, सिर्फ पढ़ाई करते हैं वहाँ पे। लेकिन it was cold in the library, मान लेते हैं कि हम बाहर से गए, अचानक से वहां के बहुत ठंडक हो से, आ, कितना मजा आ रहा है यार, बाहर बहुत गर्मी थी, हाँ, तो something like this. This shows the situation in the library. और we were at the library मतलब हमारी पोजीशन को बता रहा है कि हम लाइब्रेरी में हैं, ठीक है। He came at seven o'clock, देखिए यहाँ से एकदम फिक्स टाइम का पता चलता है दोस्त। He came at seven o'clock, वह सात बजे आया, मतलब सात बजे आया भैया, ठीक है, एकदम टाइम फिक्स है। हम लोग एट का इस्तेमाल, इन का इस्तेमाल इस तरीके से करते हैं दोस्त। अगला पढ़ते हैं दोस्त, O F and O double F, of and off. अब दोनों का यूज कैसे करेंगे दोस्त? एक छोटा सर, एक बड़ा सर, एक में एक एफ लगा, एक में दो एफ लगा सर। इसमें ऐसा हम लोग समझेंगे दोस्त कि ओ एफ का जब यूज करते हैं, ओ एफ का जब यूज होता है दोस्त, तो किसी दो चीजों में संबंध को बताने के लिए करते हैं, डिनोट करते हैं, रिलेशंस को डिनोट करते हैं। हम जानते ही हैं प्रेपोजिशन का काम ही होता है रिलेशन को डेवलप करना। तो यहाँ पर ओ एफ का जो यूज करते हैं दोस्त, दो नाउन के बीच में रिलेशन को बताने के लिए ओ एफ का यूज करते हैं। जहां संबंध जोड़ने का बात करते हैं वहां ओ एफ का बात करते हैं, और जहां संबंध तोड़ने का बात करते हैं वहां ओ डबल एफ का बात करते हैं। संबंध को अलग कर देते हैं दोस्त। दो रिश्ता जब टूटता है तो उसमें ओ डबल एफ का इस्तेमाल करते हैं। जैसे आप देखेंगे this is a real work of art, of art मतलब जो काम हो रहा है वो एक शानदार नमूना है, मास्टरपीस है। That work is masterpiece of कोई खास चीज के बारे में बात करेंगे जिस चीज में काम किया गया हो। जैसे आप अगर कोई कलम बना रहे हो, कोई मूर्ति बना रहे हो, तो वो काम एक रियल नमूना हो सकता है, बेहतरीन नक्काशी हो सकती है, मास्टरपीस हो सकता है, रियल वर्क ऑफ आर्ट आपके कला का काम का, कला का रिलेशन बता रहा है। The box is made of wood, वो जो बक्सा है किस चीज का बना हुआ है? लकड़ी का बना हुआ है दोस्त। The box is made of wood, यहां पर वुड का रिलेशन इस बक्से के साथ दिखाया जा रहा है। आप बोलेंगे सर बक्सा कैसा बना हुआ है? तो बक्सा लकड़ी का बना हुआ है दोस्त। अगला एग्जांपल है keep off the grass. Keep off the grass, O double F है दोस्त। इसका मतलब क्या होता है? ओ डबल एफ का मतलब होता है दूर रहना, अलग करना, संबंध विच्छेद करना। मतलब आप घास से दूर रहिए, मतलब क्या हो सकता है? घास खराब हो सकता है, उसका कैरेक्टरिस्टिक अच्छा नहीं है, उससे अलग रहना है। दूसरा कारण यह भी हो सकता है कि घास को अभी हम लोग जस्ट अभी ग्रो करवा रहे हैं, अभी नया नया घास लगाए हैं, घास हमारा अभी ग्रो करेगा, तब तक के लिए उसको बचा के रखना है। तो क्या बोलते हैं? कीप ऑफ द ग्रास, घास से दूर रहिए। Get this ring off your finger, मतलब अंगूठी को अपने उंगली से बाहर निकालिए। जैसे हमारे हाथों में, उंगलियों में हम लोग अंगूठी पहनते हैं, रिंग फिंगर में जनरली। अब मान लेते हैं हम हॉस्पिटल में जाते हैं, डायग्नोस करवाना जाते हैं, वहाँ कोई टेस्ट होता है, एक्सरे वगैरह जो इस तरह का तरह तरह का टेस्ट होता है, उसमें क्या बोलता है डॉक्टर लोग कि भैया जो भी मेटल का सामान आपके शरीर पे उसको अलग कर दीजिए, मोबाइल फ़ोन अलग कर दीजिए। तो क्या बोलते हैं, रिंग ऑफ योर फिंगर, अपने उंगली से अंगूठी को निकाल दीजिए। तो अलग करना, अंगूठी को उंगली से अलग करने के लिए हम लोग क्या बोलेंगे? रिंग ऑफ योर फिंगर। यहां पर ओ डबल एफ का इस्तेमाल करेंगे दोस्त। Give me a cup of tea. अब दोस्त हम आपके आएंगे तो कम से कम एक कप चाय तो जरूर पिलाइएगा ना दोस्त। तो क्या बोलेंगे? कप ऑफ टी। चाय का कप के साथ संबंध बता रहा है। जैसे हम लोग पानी पीते हैं तो पानी कहाँ होता है भैया? तो ग्लास में होता है ना, ठीक है। वाटर इन ग्लास हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। Give me a glass of water हम लोग ऐसा बोल लेते हैं दोस्त, एक ग्लास पानी दीजिए। He always makes fun of me. यहां पर फन ऑफ मी मतलब क्या हो गया दोस्त? मजाक उड़ाना। मतलब he always makes fun of me, वो हमेशा मेरा मजाक उड़ाता है। क्लास में हम लोग होते हैं, कोई दोस्त लोग होता ही है जो थोड़ा मजाकिया टाइप का होता है, उसका काम ही होता है क्लास में पढ़ना नहीं है, सबका मजाक उड़ाते रहना। ऐसा नहीं मतलब है कि जो लोग मजाक उड़ाते हैं पढ़ने में अच्छे नहीं होते हैं दोस्त, पढ़ने में सारे लोग अच्छे होते हैं, कोई कमज़ोर नहीं होता, सारे लोग पढ़ने में अच्छे होते हैं। बट ये होता है कि कोई बच्चा ध्यान ज़्यादा दे देता है और कोई बच्चा ध्यान कम देता है। इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि बच्चे कमज़ोर होते हैं, सारे सारे बच्चे इंटेलिजेंट होते हैं दोस्त, कोई बच्चा कमज़ोर नहीं होता है। एकदम दिमाग में ये बात डाल के रखना है, कोई बच्चा कमज़ोर नहीं होता है, सारे बच्चे तेज होते हैं। हाँ, तो आप बोलेंगे सर किसी का रोल नंबर वन, किसी का रोल नंबर फिफ्टी क्यों होता है? बस यही तो बोले दोस्त, जो थोड़ा ध्यान दे देता है उसका रोल नंबर वन आ जाता है, जो ध्यान नहीं देता है उसका रोल नंबर फिफ्टी हो जाता है, और कोई अंतर नहीं है दोस्त। आपको एक बात बताते हैं, चलिए, कोई बोलता है कि सर ये क्वेश्चन हार्ड है, ये क्वेश्चन इजी है, इसका डेफिनेशन क्या है? What is the definition of hard and easy as far as any question is concern? बता सकते हैं? हम आपको बताते हैं। हार्ड का मतलब क्या होता है? जब आपको वो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन पता होता है तो वो क्वेश्चन इजी होता है, जब आपको उस क्वेश्चन का सॉल्यूशन नहीं पता होता है वो क्वेश्चन हार्ड हो जाता है। हो सकता है कि जो क्वेश्चन हमको हार्ड लग रहा हो आपके लिए इजी हो क्योंकि आपको आता है, और जो क्वेश्चन हम मेरे लिए आसान लग रहा हो आपके लिए टफ हो सकता है, हार्ड हो सकता है क्योंकि आपने उसको नहीं पढ़ा। इसलिए दुनिया में कोई चीज़ ना हार्ड होता है ना कोई चीज़ इजी होता है, सब एक जैसा होता है दोस्त। बस हमारा ध्यान देने की ज़रूरत है, हम ध्यान दे देते हैं वो इजी हो जाता है, जो ध्यान नहीं देते हैं तो वो हमारे लिए हार्ड हो जाता है। यही हमारा प्रेपोजिशन का भी हिसाब किताब है दोस्त। अगला पढ़ते हैं अमोंग, अमंग अस, बिटवीन। ये बहुत ही टिपिकल टाइप का प्रेपोजिशन है दोस्त। देखिए देखने में बिल्कुल एक जैसा लगता है, तीनों का मतलब एक ही होता है बीच में। तीनों का मतलब क्या होता है?
बीच में। तो आप बोलेंगे सर तीन तीन प्रेपोजिशन है सर, कैसे यूज करेंगे? देखिए आपको एक चीज बताते हैं, ज़्यादातर लिटरेचर में एमोंगस्ट का यूज करते हैं दोस्त, लिटरेचर में ज़्यादा यूज होता है इसका इस्तेमाल। आप डेली लाइफ में या किसी के मुंह से बहुत रेयर ऑफ द रेयर सुनने को मिलेगा आपको, हार्डली कोई यूज़ करता है। लेकिन हाँ, जब आप लिटरेचर पढ़ेंगे तो definitely will get this word in your literature. Among का यूज़ हम लोग क्या करते हैं दोस्त, हम लोग जानते हैं बहुत सारे लोगों के बीच में हम लोग एमंग का यूज़ कर देते हैं। बिटवीन कैसे यूज़ करते हैं दोस्त, हम लोग जानते हैं बचपन में हम लोग को सिखाया गया है किसी दो चीज़ों के बीच में हम लोग बिटवीन का इस्तेमाल करते हैं। अरे भैया ये रोटी है, तुम दो भाइयों में बांट लो। अरे भैया ये ज़मीन का टुकड़ा है, इसको दो भाइयों में बांट लो। अरे ठीक है, बिटवीन का यूज़ हम लोग दो के बीच में करते हैं। एमंग का यूज़ हम लोग बहुतों के बीच में करते हैं। दोस्त ये ट्रेडिशनल इंग्लिश ग्रामर में हम लोग ऐसा यूज़ करते थे, बट एक चीज़ आपको बता दें, मॉडर्न इंग्लिश ग्रामर में बिटवीन का इस्तेमाल हर जगह कर रहे हैं, दो के बीच में भी और पांच के बीच में भी। आप बोलेंगे सर ऐसा कैसे? हाँ दोस्त, हो रहा है। बुक्स के थ्रू जाइए, आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी जहां पर आप इन चीज़ों का इस्तेमाल करते हुए देखेंगे। ये हम नहीं दोस्त बोल रहे हैं, ये अक्सर आप अगर फॉरेन राइटर्स की किताब देखेंगे उनके बुक्स में क्लियरली मेंशन्ड है। जैसे कुछ एग्जाम्पल हम आपको दिखा रहे हैं, ये भी इनिशियली हमको भी कुछ ऐसा ही लगता था, but now I went through तो हमको पता चल गया कि दोस्त ऐसा होता है। जैसे he was sitting among children, वह कहाँ बैठा है? तो बच्चों के बीच में बैठा है। He is sitting among children. Hari stands between Madan and Abdul. Hari कहाँ खड़ा है भैया? तो मदन और अब्दुल के बीच में खड़ा है। ध्यान दीजिएगा, दो के बीच में। हम आपको दोनों एग्जाम्पल दे रहे हैं दोस्त, बिटवीन का एग्जाम्पल दो के बीच में भी दिए हैं और पांच के बीच में भी दिए हैं। जस्ट समझना है दोस्त। एमंग अस के कैसे करेंगे? She is the best among us, हम सब में वह सबसे अच्छी है। एमंग अस का भी यूज कर सकते हैं, एमंग का भी, दोनों का यूज कर सकते हैं। ठीक है, हम आपको सिर्फ समझाने के लिए बता दिए हैं दोस्त कि दोनों का इस्तेमाल संभव है। बट चीज क्या है, समझना है कि इसका इस्तेमाल हम लोग जनरली लिटरेचर में ज़्यादा करते हैं, ऐसे बहुत कम होता है। एमंग का यूज हम लोग बहुतों के बीच में करते हैं। अब यहाँ देखिए जो सबसे मस्त एग्जाम्पल है, Switzerland lies between France, Italy, Germany and Austria. तो जो स्विट्जरलैंड है वो कहाँ स्थित है? France, Italy, Germany and Australia के बीच में। अब अंदाजा लगाइए, आप तो बोलेंगे सर आप तो बोले थे दो के बीच में, यहां तो आपने पांच के बीच में रखा हुआ है। Yes, I have use this word between इन पांचों के बीच में। तो एक चीज ध्यान देना है दोस्त, क्या होता है जब बिटवीन का हम लोग यूज करते हैं तो जब बहुत सारे लोग होते हैं and if you know each one of them, आप सबको जानते हैं, you are completely acquainted with all the people, और उस सिचुएशन के बारे में कंप्लीटली अवेयर होते हैं, सबको जानकारी होती है, तो वहां पर आप बिटवीन का यूज करेंगे, that is true, 110% true, ठीक है। लेकिन जब आपको नहीं पता होता है कि कौन है, कैसे हम लोग को यूज करना है, कितने सारे लोग हैं, if you don't know, definitely you use among. Clear है दोस्त? एमंग का यूज करते हैं वहां पर जब आपको नहीं पता होता है, और जब आपको पता होता है तो आप बिटवीन का यूज करते हैं। इस बात को ध्यान रखिएगा। जैसे हम मान लेते हैं कि आप राम, श्याम, मोहन, सीता, गीता, रीता, अब्दुल करीम, जॉन, मोहन, टिंकू, पिंकू सब हैं आप लोग। अगर हम वहां पर बोलें कि चलो भैया इस नोट्स को आप लोग आपस में बांट लो, हम डेफिनेटली वहां पर बिटवीन लगा सकते हैं, because I know Tinku, Minku, Sita, Rita, Geeta, Mohan, Abdul, everyone, I know each one of you, so I may use the word between in place of among. हम लोग अमंग की जगह बिटवीन लगा सकते हैं। अब you don't know because there are many people, it is, मतलब क्या बोले, वहां पर बहुत बड़ा क्राउड है, आप कभी भी नहीं बोलेंगे कि भैया वहां पर बिटवीन का यूज करो, तो आप क्या बोलेंगे, भैया प्रसाद को बांट दो लोगों में, अमंग दोज पीपल हम लोग बोलेंगे, क्योंकि सबको हम नहीं जानते हैं। जब आप जानते हैं तो बिटवीन लगा सकते हैं, नहीं जानते हैं तो डेफिनेटली आप अमंग का यूज करेंगे। क्लियर है? चलो दोस्त, हमको लगता है कि आप लोग को समझ में आ गया होगा सारा चीज। हम लोग कोशिश कर रहे हैं दोस्त सारा को समझने का, बेहतरीन तरीके से कोशिश कर रहे हैं दोस्त। अगले सेट में फिर हम लोग कुछ नया नया प्रीपोजिशन को यूज करेंगे एक कंपेयर करने के लिए, सेट बना के पढ़ेंगे दोस्त। और बार बार आप प्रैक्टिस कीजिए। यहाँ पर तो कुछ एग्जाम्पल हम जरूर दे रहे हैं, बट जितना ज़्यादा एग्जाम्पल्स को आप प्रैक्टिस करेंगे उतना बेहतर होगा दोस्त। लास्ट के इस हमारे सीरीज के लास्ट में Prepositions का हम आपको सेट जरूर देंगे प्रैक्टिस करने के लिए। जैसे आप पिछला हमारे डिटर्मिनर का सेट देखे होंगे, आप अगर चाहें तो हमारा वीडियो देख सकते हैं जिसमें हम लोग डिटर्मिनर का पूरा का पूरा हम लोग प्रैक्टिस सेट किए थे। तकरीबन 200 के आसपास हम लोग डिटर्मिनर का प्रैक्टिस किए हैं दोस्त। उसी तरह से हम लोग प्रेपोजिशन का भी करेंगे, बट अभी हम लोग का ये सीरीज चल रहा है, इसका सारा वर्कशीट आपको लास्ट में मिलेगा दोस्त, पूरा हम लोग को पढ़ने के बाद, ठीक है। तो अगले वीडियो में मिलते हैं कुछ नए सेट ऑफ Prepositions के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्त, प्रैक्टिस करते रहिए, जम के पढ़िए।